जय हिंद, welcome to Vijaypath education Palampur. मैं आज आपके सामने HP TET Non-Medical का एग्ज़ाम जो कि आज कंडक्ट करवाया गया है, मैं उसकी पूरी की पूरी answer key आज आपके सामने लेके आया हूँ। I hope आप सभी का भी एग्ज़ाम जो है वो काफ़ी अच्छा गया है। पूरी एग्ज़ाम को आज हम यहाँ पे सॉल्व करने वाले हैं, फुल एनालिसिस करेंगे आज के इस क्वेश्चन पेपर का। और मैं यहाँ पे सीरीज़ जो है वो डी को यहाँ पे जो है वो मैं सॉल्व कर रहा हूँ, तो आप अपने एग्ज़ाम पेपर के अकॉर्डिंग जो है वो यहाँ पे अपने अपने आंसर जो है वो चेक कर सकते हैं कि कितने मार्क्स आपके यहाँ पर बनते हैं। सो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले साइकोलॉजी एंड डेवलपमेंट का जो हमारा पोर्शन है, थर्टी क्वेश्चन इसके रहते हैं, उसको हम यहाँ पे सॉल्व करने वाले हैं। सेक्शन ए का जो हमारा पहला क्वेश्चन था, यहाँ पे बाइलैंग्वेज क्वेश्चन जो है वो दिए गए हैं। मैं यहाँ पे डायरेक्ट आपको जो है वो answer key ही यहाँ पर बताऊंगा और मैथ और फिजिक्स केमिस्ट्री के जो क्वेश्चन यहाँ पे हमारे से सॉल्व हो पाएंगे वीडियो के अंदर, उनको मैं यहाँ पे सॉल्व करने की ट्राई करूंगा। सो फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया था आपके सामने, इवैल्यूएशन is a, तो इवैल्यूएशन क्या है? इवैल्यूएशन जो है जिसको हम मूल्यांकन बोलते हैं, ये क्वालिटेटिव भी होता है और क्वांटिटेटिव भी होता है। तो ऑप्शन सी जो है वो इसका बिल्कुल राइट आंसर यहाँ पर रहेगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर टू दिया गया है, four distinct stage of child intellectual development are identified by, तो चार जो अलग अलग चरण दिए गए थे बच्चों के बौद्धिक विकास के लिए, ये दिए गए थे जीन पियाजे के अकॉर्डिंग। तो ऑप्शन ए जो है वो इसका राइट आंसर यहाँ पर रहेगा। अगर आप ctet की भी तैयारी अगर साथ में कर रहे हैं तो जीन पियाजे से ज़्यादा से ज़्यादा आपके पाँच या छः क्वेश्चन जो है वो आपके चाइल्ड साइकोलॉजी में पूछे जाते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड आपके सामने दिया गया है, the ability to do to learn by observing a model और receiving instruction without reinforcement is called. तो जो क्वेश्चन नंबर थर्ड था इसका जो राइट आंसर था वो था आपका सोशल लर्निंग, सामाजिक शिक्षा जो है वो इसका बिल्कुल सही आंसर यहाँ पर रहेगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर्थ की हम यहाँ पे बात करते हैं, मनोविज्ञान में व्यक्तिगत अध्ययन का उपयोग किया जाता है, in psychology case study are use to, तो किस पर्पस के लिए किया जाता है? इसका राइट आंसर था option C, draw general conclusion about of the behaviour of the client. उसका क्वेश्चन नंबर फाइव आपके पास दिया गया था, psychology is define as the scientific study of, तो ये अगर बीएड में फर्स्ट सेमेस्टर की बात करें तो जो चाइल्ड साइकोलॉजी का आपका सब्जेक्ट है उसमें फर्स्ट आपका टॉपिक रहता है कि जो जो साइकोलॉजी है वो आपकी स्टडी है माइंड एंड बिहेवियर की।
तो माइंड की थ्योरी जो है वो फेल हो जाती है, लेकिन उसके बाद बिहेवियर की थ्योरी जो है वो वहाँ पर प्रूफ की जाती है। तो साइकोलॉजी जो है वो साइंटिफिक स्टडी है माइंड एंड बिहेवियर की। ऑप्शन डी जो है वो इसका सही, बिल्कुल सही आंसर यहाँ पर रहेगा। क्वेश्चन नंबर जो सिक्स है, the feeling of shame and pride develop in the stage of, तो ये जो है वो इन्फेंसी के कारण जो है वो जो इन्फेंसी स्टेज है उसमें जो है ये डेवलप होती हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स का ऑप्शन बी आपका राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर सेवन्थ आपके पास दिया गया है, continuous and comprehensive evaluation include, इसका राइट आंसर आपका रहेगा both A and B, scholastics and co scholastics achievements जो है वो इसमें यहाँ पर काउंट की जाती है, इंक्लूड की जाती है। क्वेश्चन नंबर एट की बात करते हैं, which is the most essential for learning. तो लर्निंग के लिए जो है वो सीखने की इच्छा होनी चाहिए, तो डिजायर टू लर्न जो है वो इसका ऑप्शन बी राइट आंसर था। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ है, which of the following statement is false. तो कौन सी इसमें से स्टेटमेंट जो है वो गलत दी गई थी? तो यहाँ पे बताया है ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है, too much competition in school causes better mental health. तो स्कूल में काफ़ी अधिक जो कंपटीशन होते हैं उनसे उन उनसे जो है वो बच्चा जो है वो मानसिक स्वास्थ्य का कारण जो है वो उसका बन जाता है। ऑप्शन सी इसका बिल्कुल सही आंसर यहाँ पर रहेगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर टेंथ की बात करते हैं, a teacher should make an attempt to understand the potential of his student, which of the following field is related to this object. तो इसके लिए कौन सी चीज़ जो है वो सबसे बेहतर जो है वो सबसे कॉमन जो है वो मानी जाती है इससे संबंधित। तो इसका जो राइट आंसर था वो था Education साइकोलॉजी, ऑप्शन बी जो है वो इसका बिल्कुल सही आंसर रहेगा। उसके बाद क्वेश्चन इलेवेंथ है, एज अ टीचर यहाँ पे एक स्टेटमेंट बताई गई थी, थी कि दृढ़ता से विश्वास करने वाला जो शिक्षक है वो कौन सी विधि को, कौन से एक मेथड को जो है वो अप्रोच करता है, उसको असेस करता है। तो इसका जो राइट आंसर था वो था आपका सहयोगी परियोजनाएं, ऑप्शन ए इसका जो है वो राइट आंसर यहाँ पर रहेगा। उसके क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ में बोला गया है कि जिस प्रकार से हम अपने ideas ideas we hold about our attributes and competencies, इसको जो है वो हम रखते हैं तो उसको क्या कहा जाता है। दक्षता और विशेषताओं को जब हम अपनी तरफ से देखते हैं तो इसको सॉरी सेल्फ कॉन्सेप्ट जो है वो कहा जाता है। ऑप्शन सी जो है वो इसका बिल्कुल सही आंसर यहाँ पर रहेगा। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, तो जीन पियाजे की जो थ्योरी दी गई थी उसमें एक चीज़ बोली गई थी कि सीखने के लिए कौन सी चीज़ जो है वो इसमें आवश्यक बताई गई है। तो सीखने के लिए जो है जीन पियाजे के अकॉर्डिंग इसमें बताया गया था कि पर्यावरण के साथ जो है वो उसकी एक क्रिया जो है वो एक्टिवनेस जो है वो वहाँ पे होनी चाहिए। तो ऑप्शन ए जो है वो इसका राइट आंसर था। क्वेश्चन नंबर 14 में बोला गया था in the process of learning, तो इसका जो राइट आंसर था वो था क्रिएट इंटरेस्ट फॉर लर्निंग। तो लर्निंग के लिए सबसे ज़्यादा है कि वो उसमें जो है वो इंटरेस्ट जो है वो क्रिएट करता है। क्वेश्चन नंबर 15 की बात करते हैं, the concept of object performance in attain during the पियाजे which stage of the development. तो कौन सी स्टेज में जो है वो आ, बच्चे की जो परफॉर्मेंस है वो अटेन की जाती है। तो ऑप्शन ए सेंसरी मोटर जो है वो इसका बिल्कुल सही आंसर यहाँ पर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 16 की बात करते हैं, ट्राइपोलर के लिए जो है वो एक टीचर का होना ज़रूरी है, साथ में दिशा निर्देश उसमें होने चाहिए और <clears throat> उसमें स्टूडेंट्स का होना भी ज़रूरी है। तो इसमें कोई भी आपका ऑप्शन जो है वो इनमें से कॉमन नहीं था, तो इसका ऑप्शन नंबर डी जो है नन ऑफ दीज इसका राइट आंसर यहाँ पर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 17 की बात करते हैं, जो सबसे ओल्डेस्ट मेथड है study in the educational psychology वो है आत्मनिरीक्षण या फिर इंट्रोस्पेक्शन मेथड। ऑप्शन बी जो है वो इसका बिल्कुल सही आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 18 है, <clears throat> जो फ्रायड ने एक थ्योरी दी थी वो किसके ऊपर इसने बताया था फ्रायड के द्वारा, तो अनकॉन्शियस डिजायर के ऊपर जो है वो इसने बात की थी। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर नाइन, नाइनटीन जो है, अकॉर्डिंग टू पियाजे द फोर बेसिक एलिमेंट, तो कौन से चार बेसिक एलिमेंट जो हैं वो पियाजे थ्योरी के अकॉर्डिंग जीन पियाजे ने दिए थे, तो वो थे maturation, experience, social transmission and equilibration. तो ऑप्शन ए जो है वो इसका बिल्कुल सही आंसर यहाँ पर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 20 की बात करते हैं, मोस्ट ह्यूमन बिहेवियर जो है वो किसके कारण होता है, तो इसके मल्टीपल फैक्टर जो हैं वो मल्टीपल कॉजेज इसके हो सकते हैं। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर रहेगा। यहाँ पर आ, मैं सीरीज जो है वो डी यहाँ पे जो है वो मैं सॉल्व कर रहा हूँ, सारे के सारे क्वेश्चन आपके यहाँ पे सॉल्व करवाए जाएंगे विद फैक्ट के साथ। तो आप अपनी सीरीज के अकॉर्डिंग जो है वो क्वेश्चन आंसर को यहाँ पे चेक कर सकते हैं कि कितने क्वेश्चन आपके जो हैं वो राइट यहाँ पर रहते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 21 जो है इसमें बोला था कि फीलिंग जो है वो कौन सी थ्योरी के ऊपर बेस्ड है, तो साइको एनालिसिस के ऊपर ऑप्शन डी इसका राइट आंसर यहाँ पर रहेगा। उसके बाद बोला था साइकोलॉजी क्या है, तो ये क्वेश्चन जो है वो आपका यहाँ पे आ, हल्का सा गलत हम इसको मान के चल सकते हैं, क्योंकि Education साइकोलॉजी नेचुरल साइंस भी है, फिजिकल साइंस भी है, बायोलॉजिकल साइंस भी है और सोशल साइंस भी है। तो यहाँ पे ये क्वेश्चन जो है वो गलत है, इसका आपको एक मार्क्स जो है वो एक्स्ट्रा यहाँ पर मिल जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 23 की बात करते हैं, adolescence is the period of stress and strain, ये किसके द्वारा दिया गया था, तो ये दिया गया था स्टेनली हॉल के द्वारा, जिनको जो है वो एडोलेसेंस का फादर भी बोला जाता है। ऑप्शन बी जो है वो इसका बिल्कुल सही आंसर रहेगा।
क्वेश्चन नंबर 24 है एजुकेशनल लर्निंग थ्योरी इसमें से कौन सी नहीं है, तो उस वो थ्योरी है आपकी cognitive field theory, option B जो है वो इसका यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 25 है which of the following theories associated with law of effect, तो लॉ ऑफ इफेक्ट जो है वो दिया गया था थॉर्नडाइक थ्योरी के द्वारा, ऑप्शन ई इसका बिल्कुल सही आंसर यहाँ पर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 26 है psychology is the science of mind divide, defined by dash school of psychology, तो किसके द्वारा ये दिया गया था, तो ये एक फिलोसफर थे, तो यहाँ पे प्राचीन यूनानी दार्शनिक या फिर ancient Greek philosopher, option D जो है वो इसका सही आंसर यहाँ पर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 27 की बात करते हैं, teaching is an interactive process, who has defined it, तो ये किसके द्वारा जो है वो डिफाइन किया गया था, ऑप्शन आपके पास दिए गए थे। इसका जो राइट आंसर था वो था एडमंड एमिडोन, ऑप्शन बी जो है इसका राइट आंसर था। क्वेश्चन नंबर 28 था defence mechanism is created by, तो रक्षा तंत्र जो है वो ईगो के द्वारा जो है वो क्रिएट किया जाता है, ऑप्शन बी इसका अहंकार राइट आंसर था। क्वेश्चन नंबर 29 है, ऐसा कौन सा मेथड है जो एक स्पेशल नीड को जो है वो एक चिल्ड्रन की एक स्पेशल नीड को जो है वो ढूँढने में सहायता करता है, उसकी स्टडी जो है वो करवाता है। तो वो जो आपका आंसर था वो था आपका case study method, option B इसका राइट आंसर था। लास्ट क्वेश्चन था आपका चाइल्ड साइकोलॉजी का, projective technique are use to assess, जो आंकलन करने के लिए तकनीक का उपयोग किया जाता है तो वो किस चीज़ के लिए करते हैं, पर्सनैलिटी, ऑप्शन ए जो है वो राइट आंसर था। यहाँ पे मैंने ट्राई की है कि आपके 30 के 30 क्वेश्चन जो है वो बिल्कुल सही मैंने आपको यहाँ पे कराए। अगर इसमें इनमें से कोई भी अगर क्वेश्चन आपको लगता है कि मेरे द्वारा जो है वो रॉन्ग करवाया गया है तो आप कमेंट बॉक्स में उसको ज़रूर बताएं। उसके लिए जो फिर है यहाँ पे एक नई वीडियो जो है वो मैं अपलोड करूँगा जिसमें पूरी श्योरिटी के साथ जो है वो आपकी क्वेश्चन आंसर को भी वहाँ पे हम डिस्कस करेंगे। उसके बाद केमिस्ट्री और फिजिक्स का सेक्शन जो था इस बार इकट्ठा था, तो सेक्शन 2 में केमिस्ट्री की बात करते हैं। सबसे पहले इसमें दिया गया था bullet proof alloy steel contain जो है वो किसके द्वारा किया जाता है, तो इसका जो राइट आंसर था ऑप्शन बी जिरकोनियन, ये इसका राइट आंसर था। उसके बाद विरंजक चूर्ण जो है वो ब्लीचिंग पाउडर के लिए पूछा गया था, तो C A O C L two option A इसका राइट आंसर था। केमिस्ट्री इस यहाँ पर इस बार हल्की सी इजी भी थी और मॉडरेट लेवल की आप बोल सकते हैं यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर 33 जो है इसमें बोला गया था कि कौन सा ऐसा पेयर है जो डिस्प्लेसमेंट मेथड को शो, शो करता है, तो ए जी एन ओ थ्री जो है और कॉपर मेटल है, ये जो है वो डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन को शो करते हैं, क्योंकि अगर डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन एक ऐसा रिएक्शन है जिसमें जो हाईली रिएक्टिव जो मेटल है यहाँ पे हाईली रिएक्टिव मेटल जो है वो किसी दूसरे के साथ जो है वो रिएक्ट कर जाती है। यहाँ पे मतलब कि वो अकेली नहीं रहती है। यहाँ पे जो Na है वो सबसे पहले, और यहाँ पे कॉपर, Na और कॉपर में Na सबसे ज़्यादा रिएक्टिव है तो ये इसको नहीं छोड़ेगा। मैग्नीशियम और एल्यूमिनियम में मैग्नीशियम सबसे रिएक्टिव है तो इसको नहीं छोड़ेगा। Fe और सिल्वर में Fe सबसे ज़्यादा रिएक्टिव है तो Fe ब्रेक नहीं होगा। लेकिन अगर मैं Ag और कॉपर की बात करूं तो Ag और कॉपर में कॉपर सबसे स्ट्रॉन्ग है तो कॉपर Ag को यहाँ पे डराएगा, उसको हटाएगा और NO3 के साथ जुड़ जाएगा। तो यहाँ पे इसकी डिस्प्लेसमेंट होगी, इसलिए ऑप्शन डी इसका राइट आंसर यहाँ पर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर 34 की। इसमें बोला गया था कि क्वांटम नंबर जब 4 है तो कितने मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन जो है वो आ सकते हैं। यहाँ पे टू एन स्क्वायर का फॉर्मूला जो है वो अप्लाई किया जाता है। तो क्वांटम नंबर 4 था तो 4 का स्क्वायर आ जाएगा यहाँ पे, तो 16 इंटू टू थर्टी टू के आसपास वैल्यू आएगी। तो यहाँ पे कोई भी ऑप्शन हमारा मैच नहीं करता, लेकिन अप्रोप्रिएट आंसर हम 36 को नियर अबाउट 32 है, इसलिए ऑप्शन सी को हम यहाँ पे डायरेक्ट टिक कर सकते हैं। बाकी डिपेंड करता है कि ऑफिशियल answer key के ऊपर कौन सा इसका करेक्ट आंसर दिया जाता है। क्वेश्चन नंबर 35 है, 1 mole of oxygen gas at S T P is equal to, तो इसका राइट आंसर था ऑप्शन बी 6.22 इंटू टेन की पावर 23 एटम्स ऑफ ऑक्सीजन। उसके बाद the correct formula of urotropin, जो इसका राइट आंसर है वो है C H two six N four, option A इसका राइट आंसर यहाँ पर रहेगा। उसके बाद बोला था कैसी ट्रायल किसका अयस्क है, ये किसका और है, तो ये है आपका टिन का, और टिन यहाँ पे सिंबल की फॉर्म में दिया गया था जो कि था एस एन, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। उसके बाद थ्री डी परमाणु कक्षीय है, ए थ्री डी और एटॉमिक ऑर्बिटल है, इसमें कितने नोड या फिर रेडियल होते हैं, तो यहाँ पे भी कुछ कंफ्यूजन है। वैसे बेसिकली इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन बी को अभी तक हम यहाँ पे टिक कर सकते हैं। बाकी डिपेंड करता है ऑफिशियल answer key के ऊपर। आपके इस पूरे के पूरे एग्जाम में पाँच से छः क्वेश्चन जो हैं वो ऐसे दिए गए थे जिनमें कि कुछ ना कुछ क्वेश्चन, कुछ ना कुछ एरर जो है वो आप यहाँ पर बोल सकते हैं। और मैथ का आपका एक क्वेश्चन जो था वो यहाँ पे बिल्कुल गलत दिया गया था, उसके बारे में भी हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, यहाँ पे बोला था कि जब A L two O three और टू एच टू ओ को जो है वो अलग किया जाता है तो कौन सी प्रक्रिया जो है वो यहाँ पे यूज़ की जाती है, तो लीचिंग जो है ऑप्शन सी यहाँ पे यूज़ करते हैं, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। उसके बाद बोला गया है the halogen which has highest bond energy, तो सबसे ज़्यादा बॉन्ड हाईएस्ट एनर्जी जो है वो फ्लोरीन की रहती है, लेकिन छोटे होने के कारण हम इसको निग्लेक्ट करते हैं, इसलिए क्लोरीन को यहाँ पे काम में लिया जाता है। ऑप्शन ए जो है वो इसका राइट आंसर है। जो फर्स्ट ऑर्गेनिक कंपाउंड बनाया गया था वो था यूरिया, काफ़ी बार छोटे लेवल के एग्जाम में भी पूछा गया है। ऑक्सीडेशन नंबर ऑफ एफ ई यहाँ पे इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए ज़ीरो। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 43 की बात करते हैं तो <clears throat> सबसे ज़्यादा टॉक्सिक पार्ट कौन सा रहता है इसमें से, तो कलिख जो है शूट, इसका जो है वो राइट आंसर था। उसके बाद काफ़ी कॉमन सा क्वेश्चन पूछा था, वेल्कनाइजेशन ऑफ रबर में जो है वो सल्फर का यूज़ किया जाता है, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर था। बीओडी इज मेजर ऑफ, तो बीओडी क्या काम करता है, ऑर्गेनिक पोल्यूएंट इन वाटर जो है उनको मेजर करता है, तो ऑप्शन ए राइट आंसर था। ये भी कॉमन सा क्वेश्चन था। फोर्टी सिक्स्थ था, ये भी काफ़ी इजी क्वेश्चन था। यहाँ पे ऑक्सीजन का लॉस हो रहा है यहाँ से और यहाँ पे ऑक्सीजन की गेनिंग है, तो जिसमें ऑक्सीडेशन रिडक्शन बोथ है उसको हम बोलते हैं रिडॉक्स रिएक्शन, तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर था। उसके बाद 47 की बात करते हैं, क्लाउड फॉर्मेशन जो है बादल का निर्माण इवेपोरेशन से होता है, कंडेंसेशन, ट्रांसपिटन, ट्रांसपिशन इन सभी से होता है, तो option D all of above इसका जो है वो राइट आंसर यहाँ पर रहेगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 48 की बात करते हैं, कंपोस्ट फर्टिलाइजर मेक सॉइल, तो जो खाद होती है, जो कंपोस्ट केंचू के द्वारा खाद बनाई जाती है, वो हल्की सी एसिडिक और बेसिक बोथ की फॉर्मेशन में आप लेके जा सकते हैं। 6 से लेके 8 पीएच तक इसकी वैल्यू रहती है, तो इसको न्यूट्रल की फॉर्म में जो है वो हम मान के चल सकते हैं, तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर यहाँ पर रहेगा। फोर्टी नाइन्थ काफ़ी इजी क्वेश्चन था, टूथ डीके जो है वो कब से स्टार्ट होता है, तो जब 5.5 से वैल्यू जो है वो नीचे चली जाती है तब हमारे दांत खराब होना शुरू हो जाते हैं। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी जो है जब हम लेफ्ट से राइट की तरफ जाते हैं तो क्या होती है, तो वो उस केस में इंक्रीज करना जो है वो स्टार्ट कर देती है, तो इसका राइट आंसर था ऑप्शन नंबर बी, इंक्रीज करना, बढ़ना। उसके बाद ये काफ़ी इजी क्वेश्चन था, न्यूट्रॉन्स की वैल्यू, तो मास में से एटॉमिक नंबर को जब हम कम करेंगे, 37 में से 17 चले जाएंगे तो हमारे पास आएगा 20, जो कि किसकी वैल्यू है, न्यूट्रॉन्स की वैल्यू हमारे पास रहती है, तो ऑप्शन बी जो है वो इसका राइट आंसर यहाँ पर रहेगा। उसके बाद इमली में कौन सा एसिड होता है, तो टार्टरिक एसिड जो है वो ऑप्शन बी, यहाँ पे काफ़ी इजी क्वेश्चन था ये भी। उसके बाद एंटा एसिड कौन सा था, तो M G O H two, milk of magnesia या फिर मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड इसको बोलते हैं, जो कि आपका इनो वगैरह में डाला जाता है, या फिर ऐसे लिक्विड या फिर ऐसी दवाई जो कि ज़्यादा एसिडिटी होने पर ली जाती है उसमें M G O H two का यूज़ किया जाता है, तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर था। उसके बाद एयर पोल्यूशन की वजह से कौन सी बीमारी होती है, तो ये तीन बीमारियां जो हैं ये आ, हमें पता थी, ये एक नया ऑप्शन था, तो ऑप्शन सी आप यहाँ से भी टिक कर सकते हैं, ब्रोंकाइटिस।
ये इसका राइट आंसर था। उसके बाद 55 की बात करते हैं तो सबसे लाइट लाइटेस्ट पार्टिकल जो है वो बीटा पार्टिकल था। इलेक्ट्रॉन सबसे हल्का है तो इसके ऊपर नेगेटिव चार्ज है, वैसे ही बीटा के ऊपर नेगेटिव चार्ज रहता है तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर यहाँ पर रहेगा। उसके बाद बोला गया था जीरो डिग्री सेल्सियस तापमान पर पानी के कणों में समाप्त तापमान पर बर्फ के कणों से ऊर्जा जो है वो कम होती है या फिर अधिक होती है, तो ऊर्जा जो है वो ज़्यादा रहती है, तो ऑप्शन सी जो है वो इसका राइट आंसर यहाँ पर रहेगा। 57 की बात करते हैं तो टेम्परेरी हार्डनेस जो है वाटर की वो कौन सी विधि के द्वारा जो है वो अलग की जाती है, तो क्लार्क मेथड जो है ऑप्शन ए इसका राइट आंसर यहाँ पर रहेगा। उसके बाद <clears throat> नाइट्रोजन का कौन सा ऑक्साइड है जो कि कलर गैस को फॉर्म करता है, तो ऑप्शन डी नाइट्रोजन डाइऑक्साइड जो है वो इसका राइट आंसर यहाँ पर रहेगा। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर था। उसके बाद यहाँ पे फिफ्टी नाइन्थ क्वेश्चन में भी कुछ कंफ्यूजन यहाँ पे बताई गई है। यहाँ पे पोटेशियम, मैग्नीशियम और जिंक जो है वो किसके साथ रिएक्ट करते हैं, तो कुछ जो है वो यहाँ पे हॉट वाटर के साथ करते हैं, कुछ स्टीम के साथ करते हैं, कुछ ठंडे जल के साथ करते हैं। तो यहाँ पे भी कंफ्यूजन जो है वो बताई गई थी। तो मेरे अकॉर्डिंग यहाँ पे यहाँ पे ऑल ऑफ दीज को हम कुछ हद तक टच कर सकते हैं, बट मैंने अभी तक इस क्वेश्चन को जो है वो डाउट पे रखा है। आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर मेरे को यहाँ पे बताएं कि क्वेश्चन 59 का आंसर जो है वो क्या रहने वाला है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 60 की बात करते हैं जिसको पानी के अंदर स्टोर किया जाता है, तो वाइट फॉस्फोरस ऑप्शन ए जो है वो इसका राइट आंसर था। उसके बाद हम स्टार्ट करते हैं यहाँ पे फिजिक्स के सेक्शन की। तो फिजिक्स का सेक्शन जो है वो भी मॉडरेट लेवल का आप जो है वो मान के चल सकते हैं, <clears throat> जो कि हमारे न्यू लर्नर हैं उनके लिए हम यहाँ पे काफ़ी इजी तो नहीं बोलूँगा, लेकिन मॉडरेट लेवल का जो है वो आपके पास यहाँ पे सेक्शन जो है वो फिजिक्स की दी गई थी। और क्वेश्चन नंबर 61 से हम यहाँ पे स्टार्ट कर रहे हैं फिजिक्स का। तो dimensional formula of surface tension यहाँ पे पूछा गया था, तो इसका जो राइट आंसर था वो था option C M L zero T minus two. यहाँ पे मैं लिख देता हूँ M L zero T minus two, ये जो है वो इसका बिल्कुल सही आंसर ऑप्शन सी जो है वो इसका राइट आंसर था। उसके बाद बोला था हल्के और भारी शरीर के समान गतिज ऊर्जा, मतलब एक लाइट और हैवी बॉडी के पास जो है वो इक्वल काइनेटिक एनर्जी है, तो मोमेंटम किसका ज़्यादा होगा, तो यहाँ पे इसका जो राइट आंसर था वो था हैवी बॉडी, ऑप्शन ए जो है वो इसका राइट आंसर था। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी थ्री की बात करते हैं। A man pull a bucket out a well a mean by a rope, the work done by the gravity is. जब भी एक आदमी जो है वो कुएं से एक बाल्टी को खींचता है, मान के चलते हैं यहाँ पे एक आदमी खड़ा है और यहाँ पे कोई एक कुआँ है, तो जब ये एक बाल्टी को यहाँ से जो है वो खींचता है ऊपर की तरफ, तो जो उसके द्वारा कार्य किया गया है, ये बाल्टी ऊपर की तरफ लेके आया है, तो कार्य नेगेटिव में होगा या पॉजिटिव में होगा। ग्रेविटी जो है वो नीचे की तरफ खींचती है तब उसको पॉजिटिव में बोलते हैं, लेकिन जब ग्रेविटी के अपोजिट काम किया जाए, मतलब कि ऊपर की तरफ कोई चीज़ खींची जाए, तो वो नेगेटिव में काउंट की जाएगी। तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर यहाँ पर रहेगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 64 की बात करते हैं। एस्केप वेलोसिटी जो है उसका जो राइट आंसर यहाँ पे था तो वो था ऑप्शन डी। रिलेशन आपसे पूछा गया था एस्केप वेलोसिटी और ऑर्बिटल वेलोसिटी का। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 65 की बात करते हैं। 4 डिग्री सेल्सियस पे मैक्सिमम क्या रहती है, तो मैक्सिमम डेंसिटी यहाँ पे रहती है, लेकिन अगर मिनिमम की बात आती तो मिनिमम के केस में आना था मिनिमम वॉल्यूम। आपको ध्यान में रखना है 4 डिग्री सेल्सियस के ऊपर जो है वो मैक्सिमम आपकी डेंसिटी रहती है और उसी मैक्सिमम डेंसिटी को आप मिनिमम वॉल्यूम भी बोल सकते हैं। लेकिन मैक्सिमम डेंसिटी और मैक्सिमम वॉल्यूम नहीं करना है, मैक्सिमम डेंसिटी होती है 4 डिग्री सेल्सियस के ऊपर और 4 डिग्री सेल्सियस के ऊपर ही मिनिमम वॉल्यूम यहाँ पर रहता है। तो ऑप्शन डी जो है वो इसका बिल्कुल सही आंसर यहाँ पर रहेगा। उसके बाद बॉयल्स लॉ आपसे पूछा गया था, तो बॉयल्स लॉ हाई टेम्परेचर और लो प्रेशर को शो करता है, इसलिए ऑप्शन बी इसका जो है वो राइट आंसर यहाँ पर रहेगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 67 की बात करते हैं। What is solar energy due to, what is solar energy due to, तो सोलर एनर्जी जो है वो किस कारण यहाँ पर रहती है, तो न्यूक्लियर फ्यूजन रिएक्शन वहाँ पे होता है। ऑप्शन डी जो है वो इसका बिल्कुल राइट आंसर यहाँ पर रहेगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 68 की बात करते हैं। Speed of a car become 3 time the kinetic energy become, तो यहाँ पे आपको ध्यान में रखना है कि अगर काइनेटिक, सॉरी, स्पीड को जो है वो 3 टाइम्स किया जाता है तो मतलब कि जो आपके पास फॉर्मूला है हाफ एम बी स्क्वायर का, तो इसमें वेलोसिटी कितनी हो जाएगी, 3 टाइम हो जाएगी। तो 3 का स्क्वायर जब करते हैं तो nine, nine time option B जो है वो इसका राइट आंसर यहाँ पर रहेगा। उसके बाद यहाँ पे बोला गया है the unit of force constant, इसका जो राइट आंसर था आपके पास वो आपके पास था न्यूटन पर मीटर, तो ऑप्शन ए जो है वो इसका यहाँ पे राइट आंसर था। उसके बाद बात करते हैं the length of pendulum of the clock is decrease, अगर एक घड़ी के पेंडुलम की लंबाई कम की जाए तो उसकी स्पीड में क्या फ़र्क पड़ेगा, तो वो जो है वो फास्ट हो जाएगा। तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर यहाँ पर रहेगा। उसके बाद बात करते हैं वाटर की जो वेव्स होती हैं वो कैसी होती हैं, लॉन्गिट्यूडनल, ट्रांसवर्स या फिर कम्बिनेशन, तो ये दोनों का कम्बिनेशन है, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर रहेगा। वोट पावर जो है वो किसकी इकाई होती है, तो एनर्जी की इकाई जो है वो यहाँ पर रहती है वोट पावर। उसके बाद आपसे इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस के बारे में पूछा गया था, तो यहाँ पे ये पहले दो जो हैं वो पैरेलल कॉम्बिनेशन में दिए गए थे, तो one by two plus one by two करेंगे तो इन दोनों का जो नेट है, इन दोनों का जो नेट है वो आपके पास आ जाएगा एक। उसके बाद सीरीज में दिया गया था आपके पास थ्री, तो थ्री और प्लस वन करेंगे तो आ जाएगा आपके पास फोर। ऑप्शन डी आपके पास राइट आंसर था। उसके बाद बात करते हैं सेवेंटी फोर की। यहाँ पे बोला गया है the distance between consecutive node, तो उनके बीच का जो डिस्टेंस रहता है वो रहता है पाई बाई टू, तो ऑप्शन सी जो है वो इसका यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर था। 75 काफ़ी इजी क्वेश्चन था। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक को बनाने के लिए सबसे बेस्ट मटेरियल कौन सा रहता है, तो वो है सॉफ्ट आयरन। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर था। यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following force is needed to pick up your school bag. तो कौन सी फोर्स जो है वो स्कूल बैग को उठाने के लिए चाहिए, तो ऑप्शन डी मस्कुलर फोर्स जो है वो यहाँ पे आपके पास होनी चाहिए। उसके बाद it is difficult to walk on ice because, बर्फ के ऊपर चलना जो है वो मुश्किल है, क्यों? क्योंकि उसके ऊपर फ्रिक्शन जो है वो काफ़ी कम होता है। तो यहाँ पे ऑप्शन डी जो है वो राइट आंसर यहाँ पर रहेगा। उसके बाद मिसमैच की यहाँ पे बात बोली गई थी, कौन सा यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन नहीं था, तो लैक्टोमीटर जो है वो दूध को मापता है, बैरोमीटर प्रेशर को, थर्मामीटर टेम्परेचर को, लेकिन कैलोरीमीटर जो है वो ह्यूमिडिटी को नहीं मानता, इसलिए ऑप्शन डी जो है वो यहाँ पे राइट आंसर यहाँ पे रहना था। उसके बाद यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 79 काफ़ी अच्छा क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया था और यहाँ पे ज़्यादातर जो एस्पिरेंट थे उनकी यहाँ पे गलती जो है वो हुई है। यहाँ पे वेलोसिटी ऑफ साउंड की बात की गई थी, तो वेलोसिटी ऑफ साउंड जो है वो 332 या 330 हम काउंट करते हैं, लेकिन आगे एक छोटा सा कॉन्सेप्ट यहाँ पे बोला गया था वैक्यूम। आप सभी को पता है वैक्यूम में तो स्पीड ट्रैवल ही नहीं करती, मतलब कि उसकी कोई स्पीड नहीं रहती, तो इसलिए इसका आंसर जो था वो डी था। ये इसका काफ़ी अच्छा क्वेश्चन जो है वो यहाँ पे पूछा गया था, ऑप्शन डी जो है वो इसका राइट आंसर था। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 80 बोला था 4 सेकंड में 40 बार जो है वो एक ऑसिलेशन होती है, तो इसकी फ्रीक्वेंसी क्या आएगी। फ्रीक्वेंसी का फॉर्मूला जो रहता है number of, number of turns per unit time, तो 40 इसमें टर्न की गई थी और टाइम था 4, तो ये कट के आपके पास आंसर आएगा 10, और फ्रीक्वेंसी के यूनिट हर्ट्स, तो 10 हर्ट्स ऑप्शन डी जो है वो इसका राइट आंसर था। क्वेश्चन नंबर 81 की बात करते हैं, बेस्ट कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी, तो नमकीन पानी जो है वो सबसे ज़्यादा कंडक्टर करता है क्योंकि उसमें सोल्ट होता है, तो सी वाटर जो है वो इसका राइट आंसर था, ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर रहेगा। 82 क्वेश्चन की बात करते हैं, image formed by plane mirror, तो प्लेन मिरर के द्वारा जो इमेज फॉर्म्ड की जाती है वो होती है उसके सेम साइज की, तो ऑप्शन डी जो है वो यहाँ पे इसका राइट आंसर था। उसके बाद यहाँ पे बोला था एंगल ऑफ डेविएशन for a prism is greatest for, तो वॉयलेट कलर की जो है वो सबसे ज़्यादा डेविएशन रहती है, ऑप्शन डी राइट आंसर था। उसके बाद 84 का बोला था man of a height 1.6 metre wishes to see the full image in the plane mirror, तो उसको कितनी मिनिमम हाइट रखनी पड़ेगी ताकि उसको 1.6 की जो हाइट है वो उसको दिख जाए, तो हाफ होती है उससे, तो 0.8 मीटर की उसको हाइट रखनी पड़ेगी। तो ऑप्शन डी जो है वो इसका यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं तो यहाँ पे 85 क्वेश्चन में बोला था कि एक ऑब्जेक्ट जो है वो रखा गया है और 20 सेंटीमीटर के ऊपर और उस जो मिरर है कन्वेक्स मिरर उसकी रेडियस है 30 सेंटीमीटर। तो इसका जो करेक्ट आंसर था वो था ऑप्शन नंबर सी, सॉरी यहाँ पे आ, ये जो क्वेश्चन है ये आपका इसका जो राइट आंसर वो आपका रहेगा वो ऑप्शन है सी और ए। यहाँ पे आ, इस क्वेश्चन में एक छोटी सी जो है वो कंफ्यूजन है, ये क्वेश्चन आप इसको रॉन्ग जो है वो यहाँ पे मान के चल सकते हैं। वैसे जो इसका राइट आंसर है वो होना था ऑप्शन सी अगर मैं हिंदी के अकॉर्डिंग बात करूं तो, लेकिन ये जो आपके पास क्वेश्चन है यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 87 है, यहाँ पे ऑप्शन सी जो है वो दोनों ही हिंदी और इंग्लिश में जो है वो आ, गलत बताए गए थे, जो कि मिसमैच थे। और यहाँ पे जो वैसे करेक्ट आंसर देखा जाए तो हिंदी के अकॉर्डिंग ऑप्शन सी है, लेकिन अगर इंग्लिश के अकॉर्डिंग बात करें तो इंग्लिश के अकॉर्डिंग कोई भी नहीं है। तो यहाँ पे आपको ये है कि इसका एक क्वेश्चन, एक आंसर, एक प्लस पॉइंट जो है वो आपको यहाँ पे मिलने का ज़्यादा चांस है। यहाँ पे कंफ्यूजन जो है वो इस क्वेश्चन में दी गई थी। उसके बाद बोला गया है कि कौन सा एक सोलर सिस्टम का पार्ट नहीं होता है, तो सैटेलाइट जो है वो एक सोलर सिस्टम का पार्ट नहीं है। ऑप्शन बी जो है वो इसका यहाँ पे सही आंसर यहाँ पर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 87 की बात करते हैं। दो पर्सन है, एक 10 घंटे और दूसरा 12 घंटे में बेंगलोर से हैदराबाद पहुंचता है, तो उनकी एवरेज वेलोसिटी में क्या फ़र्क रहेगा? तो जो पहला पर्सन है एक्स, उसकी एवरेज वेलोसिटी ज़्यादा होगी एज कंपेयर टू वाई, तो ऑप्शन सी जो है वो इसका बिल्कुल सही आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 88 है, एंगुलर स्पीड के लिए यहाँ पे बताना था कौन सा आ, कैसे हम उस चीज़ को आ, कैलकुलेट करते हैं, तो pi by thirty radian per second, option D जो है वो इस क्वेश्चन का राइट आंसर था। अगला सेकंड लास्ट क्वेश्चन था आपके फिजिक्स के सेक्शन का, the unit of impulse are same as that of, तो इम्पल्स के यूनिट जो हैं वो लीनियर मोमेंटम के इक्वल ही रहते हैं, तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर था। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 90 की बात करते हैं। यहाँ पे आपके पास दिया गया था फोर्स जो है वो दी गई थी पाँच, सॉरी फोर्स आपके पास वन न्यूटन थी, मास आपके पास फाइव के जी था। इस क्वेश्चन को मैं यहाँ पे सॉल्व करता हूँ।
आपके पास फोर्स जो है वो दी गई थी वन न्यूटन, उसके बाद मास जो दिया गया था वो दिया गया था, जस्ट सेकेंड, मास आपके पास था फाइव के जी और आपको डिस्टेंस पूछा था टेन सेकेंड के अंदर, तो डिस्टेंस जो है वो आप कैसे निकालेंगे, S is equal to U T plus half A T square का आपको फॉर्मूला लगाना था। यू की वैल्यू आपको ज़ीरो दी गई थी क्योंकि यहाँ पे बोला था कि स्टार्टिंग फ्रॉम रेस्ट, तो रेस्ट के केस में यू आपके पास ज़ीरो है। एक्सेलेरेशन की वैल्यू आप F is equal to M A से निकाल सकते हैं, तो वन अपॉन फाइव आपके एक्सेलेरेशन की वैल्यू रहेगी, तो one by two into one by five और टाइम का स्क्वायर, तो ten into ten hundred, five और टू टेन, तो यहाँ पे राइट आंसर आपके पास था टेन, तो टेन मीटर ऑप्शन बी जो है वो इसका बिल्कुल सही आंसर यहाँ पर रहेगा। उसके बाद मैथमेटिक्स सेक्शन की बात करते हैं, सेक्शन सी जो आपके पास था, <clears throat> यहाँ पे जो पहला क्वेश्चन है उसमें बोला था कि इसका जो है वो डिस्क्रिमिनेंट आपको निकालना था क्वाड्रेटिक इक्वेशन का, तो इसका जो राइट आंसर था वो था आपके पास ऑप्शन डी। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 92 की बात करते हैं, वन और फोर, वन बाय फोर और वन बाय सिक्स के बीच जो रैशनल नंबर है वो कौन सा है, तो वो था आपके पास यहाँ पे five by twenty four, option B इसका राइट आंसर रहेगा। उसके बाद इजी क्वेश्चन था, यहाँ पे क्यूब रूट पूछा गया था वन सेवन टू एट का, तो इसका राइट आंसर आएगा ट्वेल्व ऑप्शन बी। उसके बाद आपसे बहुलक पूछा था, मोड पूछा था, तो बहुलक एक ऐसी वैल्यू है जो सबसे ज़्यादा बार आती है, तो इसका राइट आंसर था ऑप्शन ए जो कि था आपके पास टू। यहाँ पे आपसे पूछा है डेसिमल फॉर्म, ये काफ़ी इजी क्वेश्चन था, जीरो लेवल का क्वेश्चन था ये, तो ये तो आप सभी का बिल्कुल सही है ऑप्शन बी, ये आपको सिर्फ प्लस करना था। <clears throat> उसके बाद 96 की बात करते हैं, तो इसका जो राइट आंसर था वो था ऑप्शन बी, जब a is not equal to zero हो और <clears throat> जो d की वैल्यू है वो ज़ीरो से ज़्यादा है तो आपके पास टू रियल और अनइक्वल रूट जो है वो आ सकते हैं। उसके बाद two tens and two two tenth is equal to, ये किसके इक्वल बोला गया है, तो ट्वेंटी अपॉन टू जो है ऑप्शन बी इसका राइट आंसर था। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 98 की बात करते हैं, by what fraction should be multiply, किसके, uh, किसको जो है वो फोर बाय फाइव से मल्टीप्लाई किया जाए कि सिक्सटीन बाय थर्टी फाइव आपके पास आंसर आए। तो काफ़ी इजी क्वेश्चन था ये, आपको सिक्सटीन बनाना है तो फोर इंटू फोर सिक्सटीन और थर्टी फाइव बनाने के लिए फाइव इंटू सेवन, तो four by four by seven इससे आपको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर था। उसके बाद बोला गया था anti derivative of sine three x किसके इक्वल है, तो ये minus cos three x upon three, option C इसका राइट आंसर था। उसके बाद बोला था आपको कि दो परपेंडिकुलर लाइंस हैं एम वन और एम टू, तो उनके लिए कौन सा करेक्ट ऑप्शन रहेगा, तो ऑप्शन सी जो है वो इसका राइट आंसर था। M one is equal to minus one upon M two, ये इसका राइट आंसर था ऑप्शन नंबर सी। उसके बाद 101 की बात करते हैं तो log x का डबल डेरिवेटिव क्या होगा, तो minus one upon x square, काफ़ी इजी है ये, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर था। उसके बाद cos 40 plus a sine 30 किसके इक्वल होगा, तो साइन 30 की वैल्यू होती है वन बाय टू, और कोस कितने डिग्री के ऊपर वन बाय टू रहता है, तो कोस 60 के ऊपर वन बाय टू है, तो यहाँ पे 60 बनाने के लिए ए की वैल्यू को आपको 20 भरना पड़ेगा, तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर था। <clears throat> 103 की बात करते हैं तो ट्रायंगल के जो बाहर के एंगल हैं उनका जो टोटल सम रहता है एंगल्स का, एक्सटीरियर एंगल का, वो रहता है 360 डिग्री, तो ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही आंसर था। उसके बाद 104 में आपके पास डायरेक्ट ट्रिपलेट रूल यहाँ पे लगना था, पाइथागोरस थ्योरम आप लगा सकते थे। हाइपोटेन्यूज 10 है और हाइट आपके पास 8 है, तो बेस हमेशा 6 ही आता है। यूनिट आपको ध्यान में रखने थे मीटर मीटर, तो आंसर आना था 6 मीटर, क्योंकि यहाँ पे क्वेश्चन में पजल करने के लिए 6 सेंटीमीटर का भी ऑप्शन आपके पास दिया गया था। उसके बाद बोला था a coin is tossed 3 time. <clears throat> यहाँ पे कुछ बच्चे जो हैं वो पहले कमेंट कर रहे थे कि सेवन बाई एट या फाइव बाई एट इसका आंसर हो सकता है, लेकिन मैं आप सभी को यहाँ पे बता दूँ कॉइन को सिर्फ 3 बार ही टॉस किया गया है और यहाँ पे 3 बार उसको उछाला गया है। तो जब कॉइन को 3 बार उछाला गया है, ये पहली बार, ये दूसरी बार और ये तीसरी बार, यहाँ पे या तो हेड आ सकता है या तो टेल, या तो हेड या तो टेल, या तो हेड या तो टेल। तो जब आप टोटल प्रोबेबिलिटी को देखेंगे तो आपके पास टोटल जो प्रोबेबिलिटी बनती है वो बनती है 6। तो इसका मतलब टोटल जो 6 आएगा, यहाँ पे 8 है, यहाँ पे 8 है, इसलिए ऑप्शन ए और बी तो नहीं होंगे। सी या डी में से आपका हो सकता था। तो टोटल प्रोबेबिलिटी बनती है 6 और हेड जो है वो पहली बार में 1 आ सकता है, दूसरी बार में भी और तीसरी बार में भी, तो 3 बार आ सकता है। तो थ्री बाई सिक्स का मतलब होता है वन बाई टू, तो ऑप्शन सी जो है वो इसका बिल्कुल सही आंसर यहाँ पर रहेगा। उसके बाद 106 जो है वो आपको यहाँ पे <clears throat> मल्टीप्लाई स्टैंडर्ड फॉर्म में आपको लिखना था, तो काफ़ी इजी था। ऑप्शन ए जो है वो इसका राइट आंसर था। उसके बाद ढाई सौ रुपये की कोई चीज़ खरीदी गई, तीन सौ पच्चीस रुपये में बेची गई, तो प्रॉफिट जो है वो आपको 30% का यहाँ पे रहेगा। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर था। उसके बाद आपको बोला गया था कौन सा एक पॉलीमर है तो जिसकी पावर आती है उसको पॉलीमर हम कहते हैं, तो इसका राइट ऑप्शन था आपके पास ऑप्शन नंबर सी। <clears throat> उसके बाद एक त्रिभुज का अर्ध परिमाप बोला गया था, परिमाप होता है सम ऑफ ऑल साइड, तो ऑप्शन ए हो जाना था, लेकिन अर्ध के लिए बोला गया है सेमी के लिए, तो उसका हाफ कर देंगे तो ऑप्शन बी जो है वो इसका राइट आंसर यहाँ पर रहेगा। अब कोस टू ए का यहाँ पे फॉर्मूला पूछा गया था, काफ़ी इजी था, cos square A minus sine square A इसका राइट आंसर था ऑप्शन नंबर बी। उसके बाद डेरिवेटिव पूछा गया था sine x at x equal to zero, तो इसका राइट ऑप्शन था वन, जो कि ऑप्शन नंबर ए में यहाँ पे दिया गया था। यहाँ पे नेक्स्ट दिया गया है वॉल्यूम ऑफ स्फीयर के लिए, तो four by three pi r cube जो है वो इसका राइट आंसर था ऑप्शन सी। उसके बाद वन थर्टीन क्वेश्चन जो है वो मैथ का वो आपके पास गलत दिया गया था। <clears throat> यहाँ पे जो अभी तक आ, जो आपको यूट्यूब के ऊपर जो है वो आंसर की जिन्होंने भी बताई है वहाँ पे वो डायरेक्ट इस क्वेश्चन को इंटरनेट के ऊपर जब भी डाल रहे हैं तो वहाँ पे जो आंसर आपके पास आ रहा है वो आ रहा है ऑप्शन नंबर बी। लेकिन आप उस क्वेश्चन को ध्यान से देखें, जब भी आप इस क्वेश्चन को खुद इंटरनेट के ऊपर चेक करते हैं, ये क्वेश्चन आंसर जो है वो फोर्टीन इलेवन बता रहा है, लेकिन कब, जब आप वहाँ पे आपके पास जो सॉल्यूशन है वो इसका आ रहा है रेशो ऑफ their radii नहीं है, रेशो ऑफ their area के लिए जो है वो आंसर बताया जा रहा है फोर्टीन और इलेवन, लेकिन ये पूरा का पूरा क्वेश्चन आपके पास गलत है। इसका जो राइट आंसर है वो आपके पास आएगा सेवन रेशो इलेवन, जो कि किसी भी ऑप्शन में नहीं था, इसलिए आपको इसका एक वन मार्क्स जो है वो एक्स्ट्रा यहाँ पे ज़रूर मिलेगा। उसके बाद वन वन फोर की बात करते हैं तो यहाँ पे कॉमन डिफरेंस पूछा गया था, तो ऑप्शन ए एट इसका जो है वो बिल्कुल सही आंसर यहाँ पर रहेगा। उसके बाद वन वन फाइव की हम बात करते हैं तो एरिया ऑफ रैम्बस यहाँ पे पूछा था आपको, लेंथ और इसके डायोगनल्स की लेंथ जो है वो दी गई थी, तो आपको फॉर्मूला लगाना था one by two into one by two into sum of diagonals. तो जब भी आप इसका सॉरी मल्टीप्लिकेशन ऑफ डायोगनल, तो जब भी आप इसका फॉर्मूला लगाते तो राइट ऑप्शन आपके पास आना था ऑप्शन नंबर ए। उसके बाद एवरेज आपको निकालनी थी, तो sum of all number divided by total number, तो आपके पास आंसर आना था फाइव, जो कि आपके पास ऑप्शन नंबर बी में दिया गया था। उसके बाद मीडियन आपको निकालना था, तो इसको असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में लिखा जाता है। फिर जो बीच के कोई भी दो नंबर बचते हैं उनको प्लस करके डिवाइड बाय टू करते हैं, तो ऑप्शन ए जो है वो इसका राइट आंसर यहाँ पर रहेगा। उसके बाद आपके पास इलेवेंथ टर्म जो है वो निकालने के लिए बोला गया था एपी के लिए, तो इसकी इलेवेंथ टर्म जो है वो आएगी 22, जो कि ऑप्शन नंबर बी में आपके पास दी गई थी। उसके बाद सेकंड लास्ट क्वेश्चन में बोला था मैट्रिक्स ए जो है वो सिंगुलर बोला जाता है कब, जब ए मोड की वैल्यू आपके पास ज़ीरो रहती है, तो ऑप्शन बी जो है वो इसका राइट आंसर आपके पास दिया गया था। उसके बाद टोटल सरफेस एरिया जो है वो क्यूब का पूछा गया था, इसका फॉर्मूला, तो सिक्स ए स्क्वायर जो है वो इसका राइट आंसर यहाँ पर रहेगा, जो कि ऑप्शन नंबर बी में दिया गया था। लास्ट सेक्शन था आपके पास सेक्शन नंबर फोर जीके का पोर्शन का, जो कि काफ़ी अच्छा था, यूनिक था इस बार हल्का सा, और कुछ अलग लेवल के क्वेश्चन भी यहाँ पर पूछे गए थे। सबसे पहला क्वेश्चन है आपके पास, मैं डायरेक्ट यहाँ पे आंसर की ही टिक करूंगा। हिमाचल प्रदेश का वाहन योग्य ऊंचा दर्रा कौन सा है? तो वो है कुंजुम दर्रा, ऑप्शन बी। हिमाचल प्रदेश का पहला ग्रीन हाइड्रोजन मोबिलिटी स्टेशन कहाँ पे बनाया गया है? वो बनाया गया है चंबा में, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर था। <clears throat> नस्तलिक और शिकस्ते ये जो थे ये लिखावट की शैलियाँ थी, तो ऑप्शन डी जो है वो इसका राइट आंसर था। उसके बाद बोला गया था कि किस मुगल सम्राट ने कुल्लू के जगत सिंह को राजा की उपाधि से जो है वो सम्मानित किया था, तो औरंगजेब ने सम्मानित किया था, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर रहेगा। गमगुल सियावे सियाबेही वन्यजीव अभ्यारण्य जो है वो किस जिले में है? तो ये पड़ता है आपका डिस्ट्रिक्ट चंबा में, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर था। उसके बाद 1966 में हिमाचल प्रदेश में कुल कितने जिले थे? तो 1966 में टोटल 10 जिले थे, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। राज्य की कार्यपालिका शक्ति किसमें निहित होती है? तो इसका जो राइट आंसर था वो था आपके पास राज्यपाल के पास, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर था। उसके बाद अनटचेबिलिटी का जो आर्टिकल है वो कौन सा है, अबोलिशन ऑफ अनटचेबिलिटी, तो आर्टिकल 17 जो अनुच्छेद 17 है वो इसका राइट आंसर है। उसके बाद 129 की बात करते हैं, राज्यसभा का पदेन अध्यक्ष कौन होता है? तो वाइस प्रेसिडेंट, उपराष्ट्रपति, ऑप्शन बी राइट आंसर रहेगा। राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए मिनिमम 30 वर्ष की आयु होनी चाहिए, तो ऑप्शन बी जो है वो इसका यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर रहेगा। <clears throat> महान संगीतकार जो थे वो किसके दरबार में रहते थे? तो अकबर के दरबार में रहते थे, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। उसके बाद उग्र राष्ट्रवाद के नेताओं में से कौन से नेता नहीं थे? तो गोपाल गोपाल कृष्ण गोखले, ऑप्शन ए जो है वो इसका राइट आंसर रहेगा। उसके बाद बोला गया है यात्री इबन बतूता कहाँ से आया था? तो इबन बतूता जो है वो मोरक्को से आया था। ऑप्शन ए इसका बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। कपास उगाने के लिए कौन सी मिट्टी सबसे अच्छी रहती है? तो काली मिट्टी जो है वो उसका सबसे ज़्यादा उपयोग जो है वो कपास उगाने के लिए किया जाता है। काफ़ी इजी क्वेश्चन था। दालचीनी किस भाग से एकत्रित की जाती है? तो आप सभी ने खाई होगी। दालचीनी जो है वो एक बार्क है, छाल है एक पेड़ की, तो ऑप्शन डी जो है वो इसका राइट आंसर रहेगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 36 की बात करते हैं। ओजोन परत की मोटाई किसके द्वारा मापी जाती है? उसके यूनिट जो थे वो डॉब्सन है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। डेसिबल जो है वो किसके यूनिट हैं? वो है आपके साउंड के। उसके बाद वन थर्टी सेवन की बात करते हैं तो ऐसी कौन सी गैस है जो पृथ्वी की सतह को गर्म करने के लिए ज़रूरी है? आप ये भी चल सकते हैं कि ग्रीन हाउस इफेक्ट के लिए भी मोस्ट इंपॉर्टेंट गैस रहेगी, वो है आपके पास CO2, carbon dioxide. Option C आपके पास राइट आंसर रहेगा। विश्व ओलंपिक दिवस हर साल किस दिन मनाया जाता है? तो 23 जून को हर साल वो मना मनाते हैं। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। रॉकेट साइंटिस्ट नवी नारायण को किस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो उनको जो है वो <clears throat> 2019 के आसपास जो है 19-20 के आसपास पद्म विभूषण से जो है वो सम्मानित किया गया। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। भारत में राष्ट्रपति का चुनाव किस अनुच्छेद के तहत किया जाता है? तो अनुच्छेद 55 के तहत जो है वो किया जाता है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर था। राष्ट्रमंडल खेलों में कितने देश हैं? तो 55 देश ये छप्पन देश जो हैं वो काउंट किए जाते हैं। तो अप्रॉक्सीमेटली इसका आंसर जो है वो 54 को हम यहाँ पे टिक कर सकते हैं, जो कि है आपका ऑप्शन नंबर ए में। उसके बाद कौन सा यहाँ पे जल मरु मरुमध्य है जो कि दक्षिण चीन सागर और अंडमान सागर को जोड़ता है? तो मल्लका जल संधि जो है वो इसका राइट ऑप्शन था, ऑप्शन नंबर ए। ऋग्वेद में कितने मंडल होते हैं? तो 10 मंडल रहते हैं ऋग्वेद में। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। ऋग्वेद जो कि सबसे पुराना वेद माना जाता है। आज़ाद हिंद फौज की सेना की जो है पहली महिला कैप्टन कौन थी? तो लक्ष्मी सहगल, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर रहेगा। उसके बाद कौन सा ऐसा देश है जो यूक्रेन के साथ अपनी सीमा को शेयर नहीं करता है, उनका बॉर्डर जो है वो उसके साथ टच नहीं होता है? तो <clears throat> बुल्गारिया, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर था। प्लासी के युद्ध में ईस्ट इंडिया कंपनी का नेतृत्व किसने किया था? तो वो किया था रॉबर्ट क्लाइव ने। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर रहेगा। उसके बाद वन फोर्टी सेवन में बोला था भारत के संविधान में मूल रूप से कितने अनुच्छेद थे? तो 355 अनुच्छेद जो थे वो यहाँ पे पहले जो थे वो माने गए थे, लेकिन अब जो है वो 410 उससे ज़्यादा जो अनुच्छेद हैं वो अब हो गए हैं। वन फोर्टी एट क्वेश्चन है, सबसे पहला पंचायती राज सिस्टम कहाँ पे लागू किया गया है? तो राजस्थान जो है ऐसा पहला राज्य था जहाँ पे पंचायती राज सिस्टम जो है वो लागू किया गया था। 149 है, भोजरी उत्सव जो है वो कहाँ मनाते हैं? तो उसको मनाया जाता है डिस्ट्रिक्ट चंबा में, जो कि ऑप्शन सी आपके पास यहाँ पर दिया गया था। और लास्ट क्वेश्चन 150 क्वेश्चन आज यहाँ पे हम डिस्कस कर रहे हैं HP TET Non-Medical का जो आपका एग्ज़ाम था, जो कि 12 दिसंबर 2022 को जो है वो कंडक्ट करवाया गया था HP board of school education Dharamshala के द्वारा। तो शिमला अतीत और वर्तमान पुस्तक के लेखक कौन थे? तो इनका नाम था Edward J Buck. Option C जो है वो इसका बिल्कुल सही आंसर रहेगा। आई होप आपको यहाँ पे मैंने जितने भी क्वेश्चन कराए गए हैं आप उनसे अपनी आंसर जो है वो चेक कर सकते हैं। कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर बताएं कि कितने आंसर आपके यहाँ पे जो है वो एक्यूरेट बन रहे हैं। ये वीडियो आपके HP TET या फिर अनदर जितने भी एग्ज़ाम की आप तैयारी कर रहे हैं, चाहे चाहे आपका हिमाचल का एग्ज़ाम हो या फिर सेंटर का एग्ज़ाम हो, उन सभी के लिए आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये आपके पास रहेंगे। सो आई थिंक आपको वीडियो जो है वो काफ़ी अच्छी लगी है। वीडियो को आप शेयर करें, लाइक करें और चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब करें। यहाँ पे अगर आपको लगता है कि कोई क्वेश्चन जो है वो यहाँ पे मेरे द्वारा गलत जो है वो बताया गया है तो वो भी आप कमेंट बॉक्स में यहाँ पे बता सकते हैं। मैं उस क्वेश्चन को यहाँ पे ठीक करने की जो है वो ट्राई करूँगा, जो भी हमारी नेक्स्ट वीडियो आएगी। सो शेयर करें, बने रहें इस चैनल के साथ। मिलेंगे जल्दी ही एक नई वीडियोस के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय हिमाचल।